Hello everyone, welcome to your English class students. आज हम आपकी फर्स्ट फ्लाइट बुक की पोएम नंबर फाइव एनिमल्स डिस्कस करेंगे, जिसके राइटर जो है, जिसके पोएट जो है वो वॉल्ट विटमैन है। और यहाँ पर जो है through this poem the poet wants to say that animals हम ह्यूमन बीइंग से फार अवे जो है बहुत बेटर हैं, इसलिए चाहते हैं कि वो वापस से टर्न हो जाएं इनटू एनिमल्स या वो एनिमल्स की जो लाइफ है उसको लिव करें, क्योंकि एनिमल्स ह्यूमन बीइंग्स की तरह नहीं होते हैं, ना ही वो हर किसी चीज़ के पीछे भागते हैं और ना ही इनको कोई मटीरियलिस्टिक प्लेजर चाहिए होता है। जितना उनके पास में है उसमें वो खुश रहते हैं, कंटेंट रहते हैं। So let's start the poem students. I think I could turn and live with animals. They are so placid and self-contained. I stand and look at them long and long. Here in this first three lines, poet कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं वापस जाऊं और एनिमल्स के साथ रहना शुरू कर दूं। वाई? Because वो प्लेसेड हैं एंड सेल्फ कंटेन्ड हैं। प्लेसेड का मीन्स होता है कि वो काम है, हम कह सकते हैं एक तरह से पीसफुल है, unlike human beings, and self contained है। इसका मतलब होता है कि जैसे ह्यूमन बींग्स है ना, ठीक है, वो मटीरियल ह्यूमन बींग्स जो है ना वो क्या करते हैं, मटीरियलिस्टिक थिंग्स के पीछे भागते हैं, उनके पीछे भागते रहते हैं, पैसों के पीछे, कपड़ों के पीछे, अच्छी अच्छी चीज़ों के पीछे, लग्जरीज के पीछे भागते रहते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि एनिमल्स थोड़ी ना इन सारी चीज़ ये सारी चीज़ें करते हैं, ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं। वो जितना उनके पास है, जितना उनको मिलता है, उसी में संतुष्ट रहते हैं, उसी में खुश रहते हैं। They are self contained. I stand and look at them long and long. Poet कहते हैं जब वो उनको देखते हैं एंड उसके बाद जो है ना वो ह्यूमन बींग्स को देखते हैं, उनका बिहेवियर देखते हैं कि वो कैसे कर रहे हैं, कैसे मटीरियलिस्टिक थिंग्स के लिए पागल हैं, मैडनेस स्प्रेड कर रहे हैं। और उसके बाद जब वो एनिमल्स को देखते हैं तो वो घंटों घंटों उन्हें देखते हैं एंड सोचते हैं कि उनकी लाइफ कितनी better. They do not sweat and whine about their condition. They do not lie awake in the dark and weep for their sins. They do not make me sick discussing their duty to God. Not one is dissatisfied, not one is demented with the mania of owning things. अब इन लाइंस में poet is saying they do not sweat and whine. Sweat we can say, अब देखो स्वेट एंड वाइन जो है इसमें स्वेट हम कह सकते हैं इतनी मेहनत नहीं करते हैं, इतनी भागदौड़ नहीं करते हैं, और वाइन का मीनिंग है हम कहते हैं ना क्विट वाइनिंग, वाइन का मतलब क्राई करना है या किसी चीज़ को लेकर बैठना है, परेशान होना, सिर्फ बोलते रहना, कोई एक्शन नहीं लेना, सिर्फ बैठ के इरिटेट होते रहना या कंप्लेन करते रहना। ऑल राइट, तो ये कहते हैं कि हमने कभी ये करते हुए कभी देखा ही नहीं है एनिमल्स को ऐसे करते हुए। मैंने तो जैसे ही उनकी कंडीशन है उनको हमने वैसे ही हम देखते हैं। अगर हम जो है देखें, अगर हमारे पास पैसे नहीं हैं तो हम रोते हैं। इंसानों की बात कर रहे हैं यहाँ पोएट के जो इंसान है ना, they always keep on complaining. वो अपनी लाइफ में कभी संतुष्ट नहीं होते हैं। उन्हें कभी ये चाहिए, कभी वो चाहिए, ये मिल गया तो वो क्यों नहीं मिला, वो मिल गया तो अगला क्यों नहीं मिला, ये चलता रहता है। जबकि एनिमल्स में बिल्कुल ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। क्या कहते हैं पोएट कि अगर हमें हम देखें, अगर हमारे पास पैसे नहीं होते हैं तो हम रोते हैं, हम जितना हो सकता है भाग दौड़ करते हैं, इधर उधर जाते हैं, पैसे कमाने की कोशिश करते हैं एंड अपनी सिचुएशन पे क्या करते हैं, वाइन करते रहते हैं। ये सारी चीज़ें वो कहते हैं कि उनको एनिमल्स में नहीं दिखता है ऐसा कुछ कभी भी। एनिमल्स तो जैसे हैं वैसे ही हैं। They do not lie awake in the dark and weep for their sins. अब पोएट बताते हैं, हमसे कह रहे हैं कि एनिमल्स अपने सिंस के लिए रात रात जाग करके जो है ना रोते नहीं हैं, अनलाइक ह्यूमन बींग्स। अब ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, क्या होता है उनके साथ में, अगर हमारा दिन अगर जो है बहुत गंदा गया हो, अगर हमें किसी ने कुछ बोल दिया हो, हमारा मूड खराब हो गया हो, हम अपसेट हो गए हो, कुछ भी हमारे साथ कुछ भी गलत हुआ हो, ठीक है ना, तो हम कोशिश करते हैं कि हम सबके सामने ना रोएं। ये इंसानों का नेचर है कि हम सबके सामने रोएँगे तो सब हमसे सवाल पूछेंगे, हमारी इंसल्ट हो जाएगी, ठीक है ना, कोई हमारा मजाक ना उड़ाए। तो हम क्या करते हैं, हम जो है अकेले में बैठ के हम से कोई गलती हुई है हम उसके बारे में सोचते हैं। एंड ये सारी चीज़ चीज़ें जो होती हैं ये कब पॉसिबल होती हैं, रात को। रात को कब? जब सब अपने अपने रूम्स में होते हैं या जब सब अपना सब अपने अपने रूम्स में जो है सो चुके होते हैं। बट एनिमल्स तो ऐसे नहीं करते हैं बिल्कुल भी। They do not make me sick discussing their duty to God. अब एनिमल्स जो है ना वो कहते हैं वो डिस्कस नहीं करते हैं about their duty to God और मुझे सिक नहीं फील करवाते हैं। यहाँ पे सिक का मतलब बीमार नहीं है, यहाँ पे सिक का मतलब हुआ इरिटेट या एंग्री।
It means poet says बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो भगवान के नाम पे कोई भी चीज़ करते हैं एंड कहते हैं कि ये ऐसा होगा। कुछ ऑर्थोडॉक्स रिचुअल्स होते हैं, कुछ कस्टम्स होते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो लोग लोगों को फोर्स करती है कुछ ऐसी चीज़ें करने के लिए जो उन्हें करना नहीं है, जिनको उन्हें परफॉर्म नहीं करना है, उन ड्यूटीज़ को नहीं करना है, लेकिन फिर भी लोग उन्हें बोलते हैं तुमने भगवान से, तुम्हें भगवान से डरना चाहिए या भगवान के लिए तुम्हें ये करना पड़ेगा। तो यही पोएट का कहने का मतलब है यहाँ पर। No one is dissatisfied, not one is demented, demented with the mania of owning things. So demented का जो मीन्स है डिस्टर्ब होना, एंड मैनिया का मतलब है एक तरीके से पागलपन। वो कहते हैं कि हम एनिमल्स को देखते हैं, वो कभी डिससेटिस्फाइड नज़र थोड़ी ना आते हैं, ऐसा थोड़ी ना लगता है कि लाइफ में उनको ये चाहिए था और उनको कुछ मिला नहीं। लेकिन ऑन द अदर हैंड हम जो ह्यूमन बींग्स हैं उनको देखते हैं तो कितनी भी चीज़ हमें, चीज़ें जो है हमें मिल ना जाएं, कितनी भी चीज़ें हमें मिलती रहें, हम कभी संतुष्ट ही नहीं होते, हम सेटिस्फाइड ही नहीं होते हैं, हम हमेशा डिससेटिस्फाइड रहते हैं, चाहे फिर वो कोई भी चीज़ क्यों ना हो। एंड ये जो मैनिया है ऑफ ओइंग थिंग्स, ये जो पागलपन है, ये मैनिया, ये पागलपन कि हमें बहुत सारी चीज़ों को जो है प्राप्त करना है, बहुत सारी चीज़ों को खरीदना है, अपने पास रखना है, ये सारी चीज़ें, ये क्या है, ये मटेरियलिस्टिक जो थिंग्स हैं, ये मटेरियलिस्टिक थिंग्स ही तो हैं। मुझे इनमें ऐसा कोई भी नज़र नहीं आता, पोएट बोलते हैं कि मुझे इनमें ऐसा कोई भी नज़र, नज़र नहीं आता जो अपनी ज़िंदगी से डिससेटिस्फाइड हो, किन में नहीं नज़र आता। ये जो एनिमल्स हैं, इन एनिमल्स में कोई भी ऐसा नहीं है जो अपनी ज़िंदगी से संतुष्ट ना हो, जिसको किसी चीज़ को चाहने की जो है बहुत ज़्यादा पागलपन हो, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें, ये सारी मटीरियलिस्टिक थिंकिंग एक वे में जो बन चुकी हैं, ये मुझे एनिमल्स में कभी नज़र, कभी भी जो है आज तक भी कभी नज़र नहीं आती हैं, ये पोएट कहते हैं। Next he says not one kneels to another not to his kind that lived thousands of years ago, not one is respectable or unhappy over the whole earth. In lines में वो अब ह्यूमन बींग्स ने अपने साथ साथ बहुत सारी चीज़ें क्रिएट करी हैं, जैसे कि हम कहते हैं नोशन ऑफ गॉड, हम कह सकते हैं, या ये जो सोसाइटी है हमारे आसपास, ये जो क्लास है, गैप है रिच और पुअर के बीच में, सारे के सारे लोग जो हैं वो अमीर होना चाहते हैं, सारे के सारे लोग जो रिच लोग होते हैं उनके साथ एसोसिएट होना चाहते हैं। हम उनसे बहुत हम्बली, बहुत अच्छे से बात करते हैं। We bow down to them, उनको रिस्पेक्ट दिखाते हैं। लेकिन एनिमल्स में कुछ ऐसा नहीं होता है। उनके यहाँ पे ऐसी कोई क्लास डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होती है जैसे कि हम ह्यूमन बींग्स में हैं, हम मनुष्यों में हैं, मानवों में हैं। उनके यहाँ पे ऐसे कोई रिच और पुअर नहीं होता है। फिर पोएट आगे कहते हैं यहाँ पे no one is respectable और unhappy over the whole earth. Animals के बीच में कोई रिस्पेक्ट की बात आती ही नहीं है। अगर हम देखते हैं ह्यूमन बीइंग में, ह्यूमन बीइंग में अगर किसी ने किसी को कुछ बोल दिया तो हम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट पे ले लेते हैं बात को, सेल्फ एस्टीम पे ले लेते हैं, ठीक है ना, हम सेल्फ एस्टीम पे ले जाते हैं, हमें बुरा लगता है। लेकिन ये सब एक्चुअली में है क्या? ये सारी वही, ये सारी की सारी जो है वही चीज़ें हैं जो हमारे माइंड में, माइंड जो है ना उसने क्रिएट कर रखी हैं। अगर ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं तो फिर ये एनिमल्स में क्यों नहीं है? लेकिन एनिमल्स में तो ये होती ही नहीं है। फिर पोएट कहते हैं कि वो अनहैप्पीली नहीं है, बेसिकली वो जैसे हैं उन्होंने अपने आप को वैसे ही एक्सेप्ट कर रखा है, अपनी लाइफ को लिव करते हैं। लेकिन हमने अपनी लाइफ को कभी जो है ना काफ़ी, हम लोगों ने क्या कर रखा है, अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा जो है ऑल्टर कर रखा है, ऑल्टर करके रखा हुआ है एंड अपने लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट बना दिया है हमने अपनी लाइफ को। खुद ही जो है ना, हमने जो मुसीबतों का पहाड़ अपने ऊपर गिरा रखा है उसके ज़िम्मेदार हम खुद ही हैं, क्योंकि हमें तो जो है ना ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, ऐसा कंफर्ट भी चाहिए, वैसा भी चाहिए, तो इसी वजह से जो है हम परेशान रहते हैं human beings. And in the next line lines poet says, so they show their relation to me and I accept them. They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possession. यहाँ पे टोकन्स का मतलब है रिलेशंस। यहाँ पे टोकन्स की जब हम बात कर रहे हैं तो उसका मतलब यहाँ पे हो गया कि हम एक्चुअली में जो ट्रू इमोशंस हैं, रिलेशंस हैं, उन सब चीज़ों को रिवील करना। एंड इवेंट्स का मीनिंग यहाँ पे to show, to reveal and possessions का मतलब है किसी इंसान की जो बिलोंगिंग्स हैं उनसे। तो poet is describing, so they show their relation to me and I accept them. अब एनिमल जैसे हैं ना, वो हमें अपना वैसे ही तो नेचर दिखाते हैं, वो मतलब कुछ ऐसा नहीं करते कि सामने कुछ और पीछे कुछ, एंड हम उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब मोस्ट इजी एग्जाम्पल हम देखते हैं कैट और डॉग का।
डॉग को हम देखते हैं कि वो काफ़ी फ्रेंडली होता है मैन के साथ, राइट? हम लोगों के साथ डॉग काफ़ी फ्रेंडली होता है। हम जब भी उसके पास जाते हैं, उसको ज़रा सा भी पेट करते हैं तो हमारे पीछे पड़ जाता है, हमें अपना प्यार शो करता है। ऑन द अदर हैंड अगर हम कैट की बात करें तो कैट का nature is quite a bit different. वो इतनी आसानी से आप पे ट्रस्ट नहीं करती है और आपको इतना प्यार इतनी जल्दी नहीं शो करती है। बट इसका मतलब ये भी नहीं है कि वो एक्टिंग करती है, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होता है। ये सब वो क्यों नहीं करती? क्योंकि इन सब चीज़ों में, इन एनिमल्स में अपने में आप कह सकते हैं क्लेवरनेस नहीं होती है। जैसे इंसान दिखावा करते हैं ना कि मन में कुछ चल रहा है और जबान पे कुछ चल रहा है, ठीक है ना, ऐसा जानवरों में नहीं होता, इतनी चतुराई उनमें नहीं होती है। एंड that is why वो जैसे हैं हम उनको वैसे ही एक्सेप्ट करते हैं। पोएट भी यही बोल रहे हैं कि वो एनिमल्स को वैसे ही एक्सेप्ट करते हैं। They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possession. It means ये जो क्वालिटीज़ हैं, मुझे लगता है, पोएट बोलते हैं कि मुझे लगता है कि मेरी क्वालिटीज़ थी एंड ये शो करते हैं कि अब ये उनकी हो चुकी हैं। मीन्स ये जो क्वालिटीज़ हैं काइंडनेस की, कंपैशन की, गुड हार्ट की, ये सारी जो क्वालिटीज़ हैं, कहीं ना कहीं जब मैं उनमें देखता हूँ तो मुझे लगता है कि ये मेरी क्वालिटीज़ ही मुझे दिखाते हैं एंड अब वो शायद उनकी हो चुकी हैं। मीन्स मोस्ट प्रोबेबली ये सारी क्वालिटीज़ ये अब ह्यूमन बींग्स में नहीं रही हैं, सारी की सारी क्वालिटीज़ अब एनिमल्स में हैं। तो कहने का मतलब है, इसलिए पोएट लास्ट लाइंस में कहते हैं, I wonder where they get these tokens. Did I pass that huge way times ago and neg- negligently drop them? As I told you, poet thinks ये सारी की सारी जो क्वालिटीज है ना बच्चों, ये किस में थी? ये हम ह्यूमन बींग्स में थी, ठीक है ना। एनिमल्स को शायद ये हमसे ही मिल गई हैं, लेकिन कैसे मिली वो ही ये पूछ रहे हैं। I wonder where they get those tokens. Poet कहते हैं टोकन्स मीन्स ये क्वालिटीज, तो उनको ये क्वालिटीज कहाँ से मिली? Did I pass that way huge times ago and negligently drop them? Poet कहते हैं कि हमने ये बहुत साल पहले ये उनको दे दी या फिर हमें, या फिर हमने उनको केयरलेसली छोड़ दिया। अब इस लाइन के दो मतलब हैं, आप देख सकते हैं। फर्स्ट मीनिंग है ह्यूमन बीइंग जो है, हमें पता है कि जो हमारे जो एंसेस्टर्स थे, जो एंसेस्टर्स कौन होते हैं, जो हमारे पूर्वज हैं, अगर हम उनकी बात करें तो दे वर एप्स, हम एप्स से ही डेवलप हुए हैं, राइट। तो वो यही कह रहे हैं, ये जित, ये जो जितनी भी क्वालिटीज़ थी वो हमारे पास ही थी। तो क्या जब हम एप से फाइनली ह्यूमन बीइंग बन गए तो हम उन क्वालिटीज़ को एनिमल्स को दे आए? क्या उन क्वालिटीज़ को अपने साथ अपने साथ लाए? हमने अपने साथ ला करके डेवलप नहीं करा? जैसे हम डेवलप हुए एप से, तो क्या हमने उन क्वालिटीज़ को डेवलप नहीं करा? और दूसरा यहाँ पर पोएट बोल रहे हैं नेग्लिजेंटली ड्रॉप देम, या फिर हम अपनी लाइफ में इतने बिजी हो गए, इतने व्यस्त हो गए, हर चीज़ के पीछे भागने लगे, चाहे वो मनी हो, चाहे वो कोई और भी चीज़ हो, क्या हमने सोचा ही नहीं है इन सब क्वालिटीज़ के बारे में कि हमें इंडिविजुअली चाहिए या हमें ट्रुथफुल रहना चाहिए या हमें काइंड हार्टेड रहना चाहिए, हमें कंपैशनेट होना चाहिए। ये सारी की सारी जो फीलिंग्स हैं, क्या ये सारी फीलिंग्स हमने जानबूझ के पीछे छोड़ दी हैं? एंड जो सेकंड मीनिंग है इसका वो क्या है, जैसा कि इसमें लिखा है हेयर यहाँ पर इन लाइंस में कि पोएट जो है उनको लगता है कि क्या मुझसे ये क्वालिटीज़ काफ़ी टाइम पहले पीछे छूट गई या फिर मैंने इन्हें जानबूझ के छोड़ दिया, because मेरे अराउंड जो वर्ड था वो भी ऐसा ही था, क्योंकि हमारे आसपास का जो वर्ड था वो भी ऐसा ही था। ये टू मीनिंग्स आपको ध्यान में रखने हैं। And we see this poem ends with a question mark. आप देखते हो ये पोएम क्वेश्चन मार्क्स के साथ में एंड होती है। So this poem is an open interpretation, ठीक है ना। क्या ओपन इंटरप्रिटेशन है? उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगा के छोड़ा है जहाँ पे हमें डिसाइड करना है, यानी कि हम ह्यूमन बींग्स को डिसाइड करना है कि एक्चुअली में हमारी ये क्वालिटीज़ गई तो गई कहाँ पे, क्या हमने उन्हें जानबूझ के पीछे छोड़ दिया या कहीं वो हमें इस वर्ल्ड में जहाँ पे बहुत सारा कंपटीशन है इन सब चीज़ों के बीच में वो हमसे छुट गई, हमसे दूर हो गई। तो ये आपकी पोएम थी बच्चों। चलिए अब इसके पोएटिक डिवाइसेस डिस्कस कर लेते हैं। लिटरेरी डिवाइसेस, सबसे पहले एसोनेंस की बात करते हैं। इसका मतलब होता है कि एक वॉवल की जो साउंड है वो रिपीट हो रही है, ठीक है ना, बार बार रिपीट हो रही है। जैसे कि फर्स्ट लाइन की हम बात करते हैं, I think I could turn and live with animals. यहाँ पर क्या है आप देख रहे हो, आई जो वॉवल है उसकी साउंड बार बार रिपीट हो रही है। I think I live with animals, I I sound यहाँ पर रिपीट हो रही है। Then आपका सेकंड पोएटिक डिवाइस रेपिटेशन है। लॉन्ग एंड लॉन्ग जो है या आपकी जो थर्ड लाइन है उसमें रिपीट हो रहा है।
ये जो लॉन्ग जो वर्ड है क्लोजली प्लेस्ड हैं और ये रिपीट हो रहे हैं, ठीक है ना, long and long. Then anaphora की बात करेंगे, फर्स्ट स्टैंजा में आप देखेंगे I repeat हो रहा है, I think I could पहली लाइन में भी और दूसरी लाइन में I stand. Then metaphor की बात करेंगे, sweat and wine and tokens. Metaphor क्या होता है? जब आप कंपैरिजन करते हैं without the use of like and as. Okay बच्चों, तो ये आपकी जो है पोइटिक डिवाइसेस थे इस पोएम के, और इस पोएम के जो पोएट हैं उनका नाम वॉल्ट विटमैन है, और बच्चों वो बहुत ज़्यादा फेमस और नोन है as the father of free verse. Meaning क्या है कि जो इनकी जो पोएम्स होती हैं ना, उसमें कोई राइम स्कीम नहीं होती, उसका कोई रिदम नहीं होता है, कोई पर्टिकुलर पैटर्न नहीं होता है। तो इस पोएम की कोई भी जो है ना मीटर नहीं है, इसका कोई राइम स्कीम नहीं है। I hope आपको ये पोएम क्लियर हो गई होगी with its poetic devices. Thank you, have a very good day.